हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? मेरा नाम है सोनिक और मेरी पूरी की पूरी फैमिली अटक चुकी है इस ट्रक के ऊपर। और ये ट्रक ऐसे सेट हो रखा है कि ये ट्रक हर एक घंटे में ये ट्रक नीचे होता रहेगा और ये पानी में जाके डूब जाएगा। तो इसलिए मुझे अपनी फैमिली को डूबने से बचाना है और उसके लिए मुझे इस ट्रक तक जंप करना पड़ेगा और उन्हें बचाना पड़ेगा। पर अभी मैं बहुत ही ज्यादा कमजोर सोनिक हूँ तो मैं छोटा सा जंप भी नहीं कर सकता। ये देखो, अगर मैं जंप करूंगा तो मैं इधर ही गिर जाऊंगा। तो अगर मैंने यहाँ से जंप किया तो मैं पानी में गिर जाऊंगा। मुझे पानी में नहीं गिरना, मुझे अपनी फैमिली को बचाना है। तो गाइस उसके लिए हमें चाहिए आयरन मैन। आज के दिन में जितने भी आयरन मैन को टच करूंगा उतना ज्यादा मैं अपग्रेड होऊंगा और मेरा जंप बढ़ेगा। तो मुझे बहुत सारे आयरन मैन को टच करना है ताकि मैं अपनी फैमिली को बचा सकूं। अरे सोनिक बेटा, हमें बचा लो।
सोनिक, अगर तुमने बचा लिया तो मैं तुमसे शादी करूंगी।
हमें बचाओ। मुझे इनको जल्दी से जल्दी बचाना पड़ेगा उससे पहले कि ये ट्रक पानी में चली जाए। पर आयरन मैन कहाँ मिलेगा? अगर आयरन मैन नहीं मिलेगा तो मेरा जंप नहीं बढ़ेगा। एक सेकंड, ये क्या चल रहा है यहाँ पर?
आज मंडे है, कल ट्यूसडे है, परसों वेडनेसडे है, उसके बाद थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, और फिर फिर से मंडे है, फिर ट्यूसडे है।
अरे काइसर, ये तो आयरन मैन है। चलो फटाफट से इसको टच कर लेते हैं। तो काइसर, आयरन मैन को टच करने के बाद अभी आप देख सकते हो मैं एक दूसरे सोनिक में अपग्रेड हो चुका हूँ। चलो देखते हैं क्या मैं अपनी फैमिली को इस सोनिक से जंप कर कर बचा सकता हूँ। आ रहा हूं मैं तुम सबको बचाने। और ये क्या, मैं तो पानी में गिर गया। ये जंप तो बहुत ही ज्यादा छोटा था। इस सोनिक से हमारी बॉडी में ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ा है। मुझे और भी आयरन मैन ढूंढने पड़ेंगे ताकि मैं उनको टच करके एक बहुत ही खतरनाक सोनिक बन सकूं और एक बड़ा जंप कर सकूं। चलो फटाफट से आयरन मैन ढूंढते हैं। आयरन मैन रुक जा, मैं तुझे टच करके रहूंगा। ये तो कब से भागे जा रहा है। रुक जा रुक जा रुक जा। मेरे पैर बहुत ही ज्यादा छोटे हैं इसलिए मैं इसको पकड़ नहीं पा रहा। पर आयरन मैन, मैं तुझे टच करके रहूंगा कैसे भी करके। तो काइजर, अगर आप चाहते हो मैं अपनी फैमिली को बचा लूं तो फटाफट से कमेंट कर दो सोनिक फैमिली ओपी, तभी मैं इनको बचा पाऊंगा। और अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना। जितना ज्यादा लाइक करोगे उतनी ज्यादा मेरी स्पीड बढ़ेगी और मैं इसको पकड़ पाऊंगा। रुक जा आयरन मैन, जल्दी जल्दी लाइक कर दो, मैं आयरन मैन तक पहुंचने वाला हूं। रुक जा।
मेरी बात सुनो, तुम मेरे बहुत देर से पीछे पड़े हो। तुम मुझे टच करना चाहते हो तभी तुम्हारी पावर बढ़ेगी। मैं खुशी खुशी तुमको टच करने दूंगा, पर तुम्हें मुझे इस बॉलिंग चैलेंज में हराना पड़ेगा। जो भी इस बॉल को फेंक के सबसे ज्यादा पिंस गिराएगा वो जीतेगा। अगर मैं जीता तो तुम यहाँ से चले जाओगे, पर अगर तुम जीते तो तुम मुझे टच करके अपनी पावर्स बढ़ा सकते हो।
मुझे मंजूर है आयरन मैन, मैं तुझे टच कैसे भी करके करके रहूंगा। मुझे अपनी फैमिली को बचाना है।
तो आ जाओ फिर, हम दोनों को तीन तीन मौके मिलेंगे। जिसने सबसे ज्यादा बॉलिंग पिंस गिराई वो जीत जाएगा। क्या तुम तैयार हो?
मैं बिल्कुल तैयार हूँ, चलो शुरू करते हैं।
चलो सबसे पहले मेरी बारी। इस बॉल को उठाएंगे, पिंस पे निशाना लगा के फेंक देंगे। ये लो।
अरे ये क्या, इसने तो सारी के सारी पिन्स गिरा दी।
हा हा हा, तुम मुझे नहीं हरा सकते बच्चे। चलो तुम्हारी बारी।
तो गाइस यार ये तो मुझे बहुत ही ज्यादा हार्ड लग रहा है। ये आयरन मैन ने तो पहले भी कर रखा है, इसलिए इसने एक बारी में कंप्लीट कर दिया, मुझे भी इसको करना पड़ेगा। तो गाइस यार फटाफट से कमेंट कर दो बॉलिंग, ताकि मैं जल्दी से इस बॉल को बिल्कुल ढंग से स्कोर कर पाऊं। थ्री टू वन ये ले। और क्या ही शॉट मारा है हमने। और ये क्या, अरे ये दो पिन कैसे बच गई?
हा हा हा, मेरी सारी की सारी पिंस गिरी थी और तुम्हारी दो बच गई बच्चे।
अरे कोई बात नहीं, अभी दो मौके और बाकी है, तब मार दूंगा।
बच्चे तुमको खेलना नहीं आता, मैं दिखाता हूँ। ये लो, सारी की सारी बॉल्स गिरेगी।
अरे ये क्या, वापस से सारे बॉल गिरा दी क्या? नहीं ये क्या, एक बॉल बच गई।
ऐसा कैसे हो सकता है, एक बॉल कैसे बच गई?
अरे आपको तो खेलना ही नहीं आता।
कोई बात नहीं बच्चे, तेरी दो बॉल्स बची थी, मेरी सिर्फ एक।
तो गाइस यार अभी मेरी वापस से बारी आ चुकी है और आयरन मैन की पिछली बार एक पिन रह गई थी और मेरी दो। चलो इस बार ट्राई करेंगे सभी को उड़ाने का। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, लाइक और सब्सक्राइब करने से गुड लक बढ़ता है। तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दो। थ्री टू वन और ये गई। और ये देखते हैं ये क्या, सारी की सारी पिन उड़ा दी।
ये कैसे हो सकता है, सारी कैसे उड़ा दी?
ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक था, मैंने सारी की सारी पिन उड़ा दी। गाइस आपके गुड लक की वजह से मैंने सारी पिन उड़ा दी। अब बस एक और बार। तो अभी तक आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो ये आखिरी मौका है, जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दो क्योंकि हमारी आखिरी बारी बची है सिर्फ।
बच्चे पिछली बार तो तेरा गलती से हो गया, इस बार देख मैं क्या करता हूँ। ये ले।
और ये क्या, इसने तो बॉल ही बाहर फेंक दी।
ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है?
अरे कैसे वैसे को नहीं पता, अब ये हो चुका है, इसने तो पूरा का पूरा ही मिस कर डाला। अरे गाइस ये गेम तो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इजी हो चुका है, बस मुझे तीन या चार बॉल उड़ानी है और फिर मैं जीत जाऊंगा।
तुम भी मिस कर दोगे, देख लेना।
अरे ऐसे कैसे मिस करूंगा मैं। चलो फटाफट से लगाते हैं निशाना। थ्री टू वन गो। और गाइस यार ये लग गया और ये सारी की सारी पिन्स हमने उड़ा दी।
ये कैसे हो सकता है, ये नहीं हो सकता, तुम मेरे से कैसे जीत गए?
आयरन मैन तूने बोला था अगर मैंने तुझे हरा दिया तो मैं तुझे टच कर सकता हूं, तो फटाफट से इसको टच करते हैं और हो जाते हैं अपग्रेड। और गाइस अभी आप देख सकते हो हम एक और बार अपग्रेड हो चुके हैं, पर मुझे लग रहा है मैं थोड़ा ज्यादा मोटा हो चुका हूं और अब मैं कूद कैसे पाऊंगा। रुक जाओ ट्राई करते हैं। वो ये क्या, इतना बड़ा जंप। रुक जाओ, इस ब्लॉक से एक और ये दो, दो दो ब्लॉक में जंप कर पा रहा हूं। ये तो बहुत ही खतरनाक है। मुझे लगता है अब मैं अपनी फैमिली को बचा लूंगा। चलो फटाफट से चलते हैं। मैं आ गया, मैं आ गया। सोनिक बेटा हमें बचा लो, ये गाड़ी पानी के बहुत पास पहुंच चुकी है। अरे कैसर गाड़ी तो सही में बहुत ही ज्यादा पास पहुंच चुकी है। रुक जाओ अभी मैं जंप करने वाला हूं, तुम सबको मैं बचा लूंगा।
ये ले, अरे ये क्या इधर ही गिर गया। रुक जाओ रुक जाओ, वापस से जंप करूंगा।
सोनिक, सोनिक हमें बचा लो।
मैं आ रहा हूँ। ये क्या? अरे यार बहुत ही ज्यादा कम से रह गया। रुक जाओ, एक और बार ट्राई करते हैं। इस बार तो मैं आ ही जाऊंगा। यार ये क्या, अब तो मैं इधर ही गिर गया। अरे काइजर अभी भी मैं उधर तक नहीं पहुंच पा रहा, बहुत ही ज्यादा क्लोज पहुंच गया हूं पर पूरा उधर तक नहीं पहुंच पा रहा। मुझे अपने आप को और भी अपग्रेड करना पड़ेगा ताकि मैं सीधा वैन पर पहुंच सकूं और उन सबको बचा सकूं। चलो फटाफट से चलते हैं और भी आयरन मैन ढूंढते हैं।
सोनिक मेरी बात सुनो, यहाँ पर है बहुत सारे बच्चे, अलग अलग एवेंजर्स के अलग अलग बच्चे, इनमें से आयरन मैन के भी बच्चे हैं। अगर तुम्हें आयरन मैन को टच करना है तो तुम उसके बच्चे को टच करके अपनी पावर्स बढ़ा सकते हो, पर तुम्हें इन सारे के सारे बच्चों में से उनको ढूंढना पड़ेगा और तुम्हारे पास सिर्फ तीस सेकंड है। क्या तुम तैयार हो?
मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मैं उस बच्चे को ढूंढ के रहूंगा। आयरन मैन के बच्चों को मुझे ढूंढना पड़ेगा।
तो चलो फिर शुरू करते हैं। थ्री टू वन, टाइमर होता है स्टार्ट।
चलो चलो फटाफट से देखते हैं। ये यहाँ पर फ्लैश का बच्चा है, इसको मारते हैं। ये थॉर का है, ये भी थॉर का है, ये फ्लैश, डॉक्टर स्ट्रेंज।
बीस सेकंड।
अरे ये क्या, जल्दी से मारते हैं, छोटा भी मारेंगे। अरे ये रहा आयरन मैन का, एक सेकंड, एक और आयरन मैन।
हाँ, यहाँ पर आयरन मैन के बहुत सारे बच्चे हैं, तुम्हें सबको ढूंढना पड़ेगा।
ये क्या सबको ढूंढना पड़ेगा? ये तो फ्लैश है, Doctor Strange, Spiderman, Doctor Strange, Spiderman, ये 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 जल्दी जल्दी मारते हैं। थॉर, थॉर, छोटा भीम, थॉर, छोटा भीम, थॉर। अरे ये क्या, आयरन मैन के बच्चे को मार दिया।
वैसे भी वो नकली है।
अरे क्या ये नकली है? ये स्पाइडरमैन को मारते हैं, फ्लैश को मारते हैं, थॉर को मारते हैं, स्पाइडरमैन, थॉर। और ये कौन है? फ्लैश, निकल यहाँ से। डॉक्टर स्ट्रेंज तू भी निकल। मैंने सबको मार दिया, सिर्फ तीन आयरन मैन बचे।
बहुत बढ़िया, सिर्फ पांच सेकंड बचे थे टाइमर में, तुमने अपना काम कर दिया। अब इन तीनों में से असली आयरन मैन का बच्चा कौन है वो पता करो।
अरे अब मुझे कैसे पता चलेगा कौन है असली आयरन मैन का बच्चा? रुक जाओ, मेरे पास एक सवाल है, तुम मुझे बताओ आयरन मैन का असली नाम क्या है?
मुझे पता है, मुझे पता है, मुझे पता है।
रुक जाओ, सबसे पहले तुम बताओ।
मेरे पापा का नाम है पीटर कुमार।
ओके पीटर कुमार, तुम बताओ।
मेरे पापा का नाम है टोनी स्टार्क।
ओके अब तुम बताओ।
मेरे पापा का नाम है मिस्टर टोनी स्टार्क।
चलो हमें इन तीनों में से ये तो पता चल चुका है कि एक नकली बेबी आयरन मैन कौन है, और वो है ये। निकल यहाँ से। अब सिर्फ ये दो जने बचे, इनसे मुझे कुछ ऐसा सवाल पूछना पड़ेगा जो सिर्फ आयरन मैन के बच्चे को पता हो। हाँ मुझे पता है। तो आखिरी सवाल, जो भी इसका आंसर देगा मतलब वो असली आयरन मैन का बेबी है। तो मुझे बताओ आयरन मैन दिन के कितने बर्गर खाता है? एक दिन में कितने बर्गर? तुम बताओ।
अरे मेरे पापा तो एक दिन में पूरे पंद्रह बर्गर खाते हैं। अरे मेरे पापा तो अभी डाइट पे, इसलिए वो सिर्फ पचास बर्गर खाते हैं।
ओके तो काइजर मुझे पता चल चुका है कौन है असली बेबी आयरन मैन। हमारे आयरन मैन को कुछ भी हो जाए वो बर्गर खाना नहीं छोड़ सकता। वो डाइट पर होने के बाद भी पचास बर्गर खाएगा। मतलब तुम हो नकली बेबी आयरन मैन, निकल जाओ यहाँ से। और ये ना हमारा असली बेबी आयरन मैन जिसको टच करने के बाद हम होने वाले हैं अपग्रेड। थ्री टू वन। और गाइस अभी आप देख सकते हो हम अपग्रेड हो चुके हैं एक और खतरनाक सोनिक में इस आयरन मैन को टच करने के बाद। चलो अब देखते हैं हमारी जंप और भी ज्यादा बड़ी हो चुकी है। ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, हम इस पोल के ऊपर से भी कूद पा रहे हैं। गाइस मुझे लगता है अब मैं अपनी फैमिली को आराम से बचा लूंगा। चलो फटाफट से उनको बचाते हैं। तो गाइस अभी हम वापस आ चुके हैं और ये क्या, ये ट्रक तो बिल्कुल पानी के पास पहुंच गई है।
अरे बेटा, हमें नहीं लगता तुम हमें बचा पाओगे।
अरे आप टेंशन मत लो, मैं आ चुका हूँ आपको बचाने। अब इतना खतरनाक जंप करूंगा कि सीधा उस ट्रक पर लैंड करूंगा। आ गया मैं। अरे ये क्या, फिर से गिर गया। ऐसा कैसे हो सकता है? ये ट्रक तो बहुत ही दूर है यार, मैं तो पहुंच ही नहीं पा रहा। वापस से जंप करेंगे, लेट्स गो। इस बार तो पहुंचा नहीं पहुंच पाया। अरे कैसे, मैंने सोचा था कि मैं अपनी पूरी फैमिली को इससे बचा ही लूंगा, पर ये तो अभी भी बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और वो ट्रक पानी में जाने लग गया है।
मुझे नहीं लगता हम बच पाएंगे। आधा ट्रक पानी में जा चुका है, बस आधा और बाकी है। सोनिक बाय बाय।
नहीं नहीं, तुम टेंशन मत लो, मैं तुम सबको बचा के रहूंगा। काइजर मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं बचा, तो इसलिए मैं जाके दो बार और अपग्रेड होने वाला हूं। मैं हर बार अपग्रेड होके इधर आ रहा था, पर इस बार मैं दो बार और अपग्रेड होऊंगा, जाके मैं डायरेक्ट एक बड़ा जंप करके अपनी फैमिली वालों को बचा लूं। मुझे जल्दी से जल्दी करना पड़ेगा। तो गाइस अगर आप चाहते हो मैं अपनी फैमिली को बचा लूं तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। मुझे आपके गुड लक की बहुत ही जरूरत है, फटाफट से कमेंट में गुड लक भी लिख देना और हम चलते हैं अपग्रेड होने।
डेडपूल और सोनिक मेरी बात सुनो, तुम दोनों को चाहिए पावर्स और वो मिलेगी मुझे टच करने से। पर अगर तुम मुझे टच करना चाहते हो तो तुम्हें ये पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट करना पड़ेगा। मैं फिनिशिंग लाइन पर तुम्हारा वेट करता हूँ। जो भी मेरे पास पहुंचेगा उसको मिलेगी खतरनाक पावर्स और जो नहीं पहुंच पाएगा वो जाएगा नाली में। तो जल्दी जल्दी फिनिशिंग लाइन पर आ जाओ, मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ।
ये चैलेंज तो डेडपूल ही जीतेगा। सोनिक के बच्चे, तू अपने घर चले जा, क्योंकि बच्चे पहनते हैं कच्छे। चुपचाप जाके कच्छा पहन।
अबे ये डेडपूल का बच्चा तो बहुत ही ज्यादा बोल रहा है। चलो गाइस देखते हैं ये डेडपूल क्या करने वाला है और उसकी गाड़ी यहाँ पर अभी से टेढ़ी मेढ़ी होने लग गई है।
इस चैलेंज को मैं जीतूंगा और आयरन मैन की सारी की सारी पावर्स भी। हा हा
आयरन मैन आ रहा हूँ मैं। तो कैसे डेडपूल का बच्चा तो बहुत ही अच्छी गाड़ी चला रहा है, पर अगर आप चाहते हो ये जल्दी से जल्दी हार जाए तो जल्दी से कमेंट कर दो डेडपूल फेल, डेडपूल फेल, जल्दी जल्दी कमेंट कर दो। और मेरे लिए गुड लक सोनिक लिखना बिल्कुल भी मत भूलना। और ये सोनिक के और ये डेडपूल के बच्चे ने तो सारे के सारे फैंस क्रॉस कर लिए, फुटबॉल्स क्रॉस कर ली। अरे ये तो बहुत ही ज्यादा तेज जा रहा है।
मैं ये जीतने वाला हूँ सोनिक, तू देख लेना, मैं ये जीत के रहूंगा। अरे ये क्या हो गया?
डेडपूल तो बहुत ही ज्यादा पास पहुंचा, पर इतना पास नहीं कि वो मुझे टच कर पाए। देखते हैं सोनिक क्या करेगा।
तो गाइस सर अभी हम गाड़ी में बैठ चुके हैं और हम तैयार हैं इस पूरे के पूरे चैलेंज को जीतने के लिए। डेडपूल बहुत ही ज्यादा पास पहुंचा, पर हम पास नहीं पहुंचेंगे, सीधा आयरन मैन को टच करेंगे। चलो फटाफट से अपनी गाड़ी को यहां से लेकर चलते हैं, सीधा सीधा जाएंगे और इस चैलेंज को कंप्लीट करेंगे। अभी तक आपने गुड लक सोनिक नहीं लिखा तो लिख देना, क्योंकि हम जीतने वाले हैं। चलो फटाफट से चलते हैं, अपनी गाड़ी कुदा दे, सारे के सारे हेलीकॉप्टर्स के ऊपर से खुदा लिया और अब सिर्फ दो जंप और करने, उसके बाद हम आयरन मैन के बहुत ही ज्यादा पास होंगे। ये क्या हमारी गाड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो रही है, पर हमें टेढ़ी मेढ़ी नहीं करनी, हमें कैसे भी करके जीतना है। सबसे पहले इन सारे के सारे फैन के बीच में से निकलेंगे और क्या ही बढ़िया लैंडिंग करी है। और फटाफट से वापस हमने गाड़ी कुदा ली और गाइस इसके बाद सिर्फ आखिरी जंप बचा है। मेरी गाड़ी बहुत ही ज्यादा क्लोज थी नीचे गिरने से, पर अभी हमने बचा लिया है। चलो फटाफट से चलते हैं, इस आखिरी जर्क, इस आखिरी जंप को करते हैं और ये चैलेंज जीत जाते हैं। अरे जल्दी से कूदो और गाइस आप देख सकते हो क्या ही बढ़िया लैंडिंग हमने करी है सीधा फिनिशिंग लाइन में। और आयरन मैन हम तुझे टच करने वाले हैं।
बहुत बढ़िया सोनिक, तुमने ये चैलेंज कंप्लीट किया, तुम मुझे छू के अपनी पावर्स बढ़ा सकते हो।
Let's go, three two one boom. और गाइस अभी आप देख सकते हो हमारी जंप हो चुकी है और भी ज्यादा खतरनाक। हम कितनी बड़ी बड़ी जंप कर पा रहे हैं और हम एक खतरनाक से सोनिक भी बन गए। पर गाइस अभी मैं जाके अपनी फैमिली को नहीं बचाने वाला, क्योंकि मैं अभी गया और अगर मैं जंप को नहीं कर पाया तो हमारा टाइम वेस्ट हो जाएगा। हमारे पास सिर्फ तीस मिनट बाकी है अपनी फैमिली को बचाने के लिए, वरना वो सीधा पूरे के पूरे पानी में डूब जाएगी। तो हमें उन्हें जल्दी जल्दी बचाना पड़ेगा। उसके लिए हमें एक और बार अपग्रेड होना पड़ेगा। तो फटाफट से चलते हैं, एक और बार अपग्रेड होके अपनी जंप को बहुत ही ज्यादा बढ़ा लेते हैं।
सोनिक हमारे, सोनिक मेरे बच्चे, कहाँ हो तुम? हम डूबने वाले हैं सोनिक।
सोनिक मैं तुम्हारी मम्मी हमें बचा लो सोनिक।
सोनिक। तो गाइस आखिरी बार अपग्रेड होने के लिए अपने जंप को मैक्सिमाइज लेवल तक पहुंचाने के लिए हम आ चुके हैं मेरे घर पर। यहाँ पे हमें कोई आयरन मैन तो नहीं मिलने वाला, पर हमें मैजिक बोर्ड जरूर मिलने वाला है। और इस मैजिक बोर्ड पर हम कुछ एक ऐसा खतरनाक सोनिक बनाएंगे जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो और इसकी जंपिंग की पावर उससे भी खतरनाक हो। तो चलो फटाफट से बनाते हैं अपने मैजिक बोर्ड पर बिना किसी टाइम वेस्ट करे। तो गाइस अभी अपने मैजिक बोर्ड पर आ चुके हैं और ये आखिरी अपग्रेड हमारा होने वाला है, क्योंकि हम इतना ज्यादा खतरनाक सोनिक बनाएंगे कि वो सबसे ज्यादा खतरनाक होगा। सबसे पहले उसके फेस से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले बनाएंगे हम सोनिक का कान, उसके बाद उसके बड़े बड़े बाल, और ये बाल होने वाले हैं बहुत ही ज्यादा खतरनाक। अब इसके मुंह को कर देते हैं यहाँ पर कंप्लीट। तो यहाँ पर हमने सोनिक का फेस तो बना दिया, अब इसकी बाकी की बॉडी बना देते। तो उसके लिए हमें चाहिए यहाँ पर बड़े बड़े शोल्डर, उसके साथ बड़े बड़े बाइसेप डोले शोले, इनको फटाफट से बनाते हैं बहुत ही ज्यादा खतरनाक। और यहाँ पर इसका एक हाथ हो गया कंप्लीट, इस साइड भी डोले शोले बना देंगे और इसकी अंगुलियां भी दे देंगे। तो गाइस एक हाथ तो बन गया, अब बारी दूसरे हाथ की, जो कि बनेगा ऐसे सेम टू सेम डोले शोले इसके भी होने वाले हैं। यहाँ पर ये बन गया हमारा दूसरा हाथ कंप्लीट और इसकी भी अंगुलियां दे देते हैं। तो गाइस दोनों हाथ तो बन गए, अब बाकी की बॉडी बनाते हैं। यहाँ पर इसकी बॉडी बनाएंगे और इसको एक बढ़िया सा चड्डा पहनाते हैं, फटाफटा चड्डा यहाँ पर पहनाएंगे। यहाँ पे ऐसे डिजाइने देके और इधर भी डिजाइने देंगे और ये डन। और इसका चड्डा यहाँ से फटा हुआ, मतलब जो फैशन चलता है ना वैसा इसका चड्डा है और ये डन। बाकी के इसके पैर भी नीचे से बना देते हैं और यहाँ पर भी डन। तो गाइस आप देख सकते हो बार बार की बॉडी तो बन गई। अब यार बाकी चीजें करते हैं। सबसे पहले इसके फेस को बनाएंगे, इसके कान में दोनों कान तो यहाँ पर बन चुके हैं। अब इसका मुंह बनाते तो मुंह वैसे तो आंखें होती है, पर ये ज्यादा खतरनाक सोनिक है तो हम इसको चश्मा बनाने वाले हैं ताकि ये लगे एकदम कूल, ताकि एकदम लगे कूल डूड वाला सोनिक। तो फटाफट से इसको यहाँ पर पहना देते हैं चश्मा, let's go. यहाँ पर इसका एक चश्मा हो गया और यहाँ पर हो गया इसका ये दूसरा, दूसरी आंखें और ये डन। तो गाइस हमारा चश्मा यहाँ पर डन हो चुका है और अब हम यहाँ पे बनाएंगे इसकी छोटी सी नाक और बड़ा सा मुंह। तो गाइस आप देख सकते हो सबका सब डन हो चुका है। फटाफट से इसके अंदर कलर करते हैं। सोनिक हमारा होता है ब्लू कलर का, तो लगभग सारी की सारी चीजें ब्लू होने वाली है। और इसके मुंह में भी ब्लू ब्लू कर देंगे और यहाँ पे इसका यहाँ पे इसका ये लाइट कलर होने वाला है और इसके कानों के अंदर येलो कलर, इसके इसके चश्मे में होने वाला है ग्रे कलर। और एक सेकंड, मैं इसके एप्स तो बनाना भूल ही गया।
एब्स यार बहुत ही ज्यादा जरूरी है। हमारे सोनिक के दो नहीं, चार नहीं, छह नहीं, आठ एब्स। तो यहाँ पर एब्स बन गए, छाती इसके छप्पन इंच की है ही, और इसके चड्डे में भी फटाफट से कर देते हैं कलर पर्पल कलर का। और हमारा सोनिक बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुका है। तो गाइस सोनिक तो हमारा बन गया, पर हमें जो मेन चीज चाहिए यानी कि जंप करने की पावर, उसको हम और भी ज्यादा बढ़ाने वाले। तो jump into ten hundred thousand ten thousand, jump की पावर हमने बढ़ा दी टेन थाउजेंड और हमारी ड्राइंग यहां पर हो चुकी है कंप्लीट। फटाफट से इसको रियल लाइफ में लाते हैं और देखते हैं क्या ये सोनिक फैमिली को बचा पाएगा। और ये पेंटिंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने। तो गाइस हमें आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और मैं कितना ज्यादा बड़ा और खतरनाक हो चुका हूं। चलो अब जंप करते हैं, वन टू थ्री। ये तो बहुत ही खतरनाक है, इससे बड़ा तो क्या ही जंप हो सकता है। मैंने अपने घर से पूरा मेज बैंक तक जंप मार दिया। वापस से वन टू थ्री। ये तो बहुत ही खतरनाक है, सिर्फ तीन जंप में हम पूरा का पूरा लॉस सैंटोस ही कवर कर डालेंगे। अब तो हम अपनी फैमिली को आराम से बचा लेंगे। चलो फटाफट से अपनी फैमिली को बचाते हैं उससे पहले कि वो पानी में डूब जाए।
बच्चों, मुझे नहीं लगता सोनिक हमें बचा पाएगा, हमें इधर ही मरना पड़ेगा। पानी सर तक पहुंच गया है, सोनिक हमें नहीं बचा पाया।
या, मैं आ गया, जल्दी से बचाते अपनी पूरी की पूरी फैमिली को। तो गाइस अभी हमने ये पूरी की पूरी ट्रक को उठा लिया है, इसको फटाफट से बाहर लेकर चलते हैं और अपनी पूरी फैमिली को पानी में से बचा लेते हैं। और हम आ गए सीधा बाहर। आखिरकार हमारा काम हो गया। चलो।
अरे सोनिक, तुमने हमको बचा लिया, बहुत बढ़िया सोनिक, हमने सोचा था तुम हमें नहीं बचा पाओगे।
अरे ऐसे कैसे, मैंने अपने दोस्त, पापा, मेरी बीवी और मम्मी चारों को बचा लिया है पानी से, चारों को डूबने से बचा लिया और अपनी पूरी फैमिली को बचा लिया।
सोनिक, अब हम दोनों शादी करने वाले।
और गाइसर यहाँ पर मेरी शादी भी फिक्स हो चुकी है, ये तो बहुत ही खतरनाक है। तो गाइसर आज की वीडियो सिर्फ इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। पता ना कैसी लगी वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। हमने अपनी पूरी फैमिली को बचा लिया और साथ ही में मेरी शादी भी फिक्स हो चुकी है। अगर आप मेरी शादी में आना चाहते हो फटाफट से कमेंट करके बता देना, आपको एड्रेस भिजवा दूंगा। तो गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वापस जाके ज्वाइन फॉलो करना और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।